सेकेंड जो हमारे पास सेकेंड जो हमारे पास आता है which is three kingdom classification system. In 1886, Ernst Haeckel solved the first objection and proposed the third kingdom Protista. मतलब जो उसमें पहली ऑब्जेक्शन लगी थी उस क्लासिफिकेशन सिस्टम पे वो ये कि यूग्लीना लाइक जो ऑर्गेनिजम्स थे जिन पे बोथ उनके पास प्लांट लाइक करेक्टर भी थे और एनिमल लाइक करेक्टर भी थे, उसने उस ऑब्जेक्शन को जो है वो सॉल्व किया और एक नया किंगडम बनाया जिसको हम कहते हैं Protista. Protista accommodate the Euglena like organisms. इनके पास प्रोटिस्टा में उसने वो वाले एनिमल्स जो हैं ऑर्गेनिजम्स प्लेस किए जो कि यूग्लीना लाइक थे। He also included bacteria in kingdom Protista. In this system fungi were still include the kingdom Plantae. अब उसने जो है वो बैक्टीरिया को किंगडम प्रोटिस्टा में इंक्लूड कर दिया और यूग्लीना लाइक ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो उसने थ्री न्यू जो किंगडम उसने बनाया प्रोटिस्टा उसमें रख दिया। उसके बाद है लेकिन इस सिस्टम में जो फंजाई थी उसको किंगडम प्लांटी में ही रखा गया। This system this system did not clear the differences between prokaryote and eukaryote. जो ये सिस्टम था ये भी प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स में डिफरेंस क्लियर आउट नहीं कर रहा था। Some biologist disagree about the position of fungi in kingdom Plantae. जो कुछ बायोलॉजिस्ट थे उन्होंने जो इस चीज़ पे ऑब्जेक्शन उठाई कि जो हमने फंजाई को किंगडम प्लांटी में रखा हुआ है ये जो है वो फंजाई किंगडम प्लांटी में नहीं होनी चाहिए। System did not clear the difference between prokaryote and eukaryote. जो ये सिस्टम था वो प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स में डिफरेंस भी क्लियर आउट नहीं कर रहा था। अब जो फंजाई है वो resembles the plant in many ways. जो फंजाई है वो प्लांट्स के साथ बहुत सारे रिजेम्बलेंस लगती है, but they are not autotroph. जबकि उन्होंने प्लांटी किंगडम में वो वाले ऑर्गेनिजम्स रखे थे जो कि ऑटोट्रॉफ्स हैं, जो अपनी खुराक खुद तैयार करते हैं, लेकिन फंजाई जो है वो उनकी उसकी रिजेम्बलेंस उसकी अपीयरेंस प्लांट लाइक ज़रूर है लेकिन वो ऑटोट्रॉफ नहीं है। There are special form of heterotroph that get their food by absorption. वो एक स्पेशल टाइप है हेटरोट्रॉफ की जो कि अपने फूड को, हेटरोट्रॉफ जो बेसिकली उन ऑर्गेनिजम्स हैं जो अपनी फूड को इंजेस्ट करते हैं, लेकिन जो फंजाई है वो हेटरोट्रॉफ है जो कि अपनी फूड को जो है वो एब्जॉर्ब करती है। मतलब वो पहले कुछ इस तरह की एंजाइमिक एक्टिविटी करती है जिससे वो अपनी जो फूड है आउटसाइड द बॉडी उसको डाइजेस्ट करती है एंड देन उसको एब्जॉर्ब कर लेती है। तो जो फंजाई है उन्होंने जो स्टिल किंगडम प्लांटी में रखी हुई थी, तो सम बायोलॉजिस्ट जो है वो इस चीज़ से डिसएग्री थे कि जो फंजाई है उसको किंगडम प्लांटी में नहीं होना चाहिए। They do not have cellulose in their cell wall, rather they possess the chitin. और उसकी सेल वॉल मतलब टू डिफरेंसेस थे प्लांटी किंगडम वाले ऑर्गेनिजम्स के फंजाई के साथ कि एक तो वो ऑटोट्रॉफ नहीं थी, वो हेटरोट्रॉफ थी। दूसरा उसकी जो सेल वॉल है जो कि प्लांट्स में सेलुलोज की बनी हुई होती है वो उसकी सेलुलोज की नहीं थी बल्कि काइटन की बनी हुई थी।
तो ये जो सिस्टम था ये भी उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। उसके बाद आता है जी five kingdom classification system. In 1937 E Chatton suggest the term of prokaryotic, prokaryotico to describe the bacteria and eukaryotico to describe the animals and plant cells. ठीक है, अब उसने जो, अ, ई चैटन था इसने टू टर्म्स डिस्क्राइब कर, अ, इंट्रोड्यूस करवाई, that is prokaryote and eukaryote in simple words. उसके बाद आया जी 1967 में Robert Whittaker introduce the five kingdom classification. Robert Whittaker जो था इसने इंट्रोड्यूस करवाया five kingdom classification. This system is based on, जो ये सिस्टम था ये किस चीज़ पे बेस कर रहा था, the level of cellular organisations, ये सेल्स की ऑर्गेनाइजेशंस पे, मतलब प्रोकैरियोट्स पे, unicellular eukaryotes and multicellular eukaryotes. The principal modes of nutrition, और उनका जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है, मतलब कि वो अपनी खुराक जो है वो किस तरह से लेते हैं, दैट इज़ वो आया वो फोटोसिंथेसिस करते हैं, वो एब्जॉर्प्शन करते हैं, इंजेशन करते हैं, इन दो चीज़ों को बेस बना के उसने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन इंट्रोड्यूस करवाया। On the basis of organisms are classified into five kingdoms. इस बेसिस पे उसने ऑर्गेनिजम्स को क्लासीफाई किया फाइव किंगडम्स में, that is Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia. In 1988, Margulis and Schwartz modified the five kingdom classification of the Whittaker. इन्होंने जो था वो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन को मॉडिफाई किया। They consider the genetics along with cellular organization and mode of nutrition and classification. उन्होंने जो है वो जेनेटिक्स को भी यूज़ किया सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन में एंड मोड ऑफ न्यूट्रिशन में। They classify the organism into five kingdom as propose by Whittaker. उन्होंने भी ऑर्गेनिजम्स को फाइव किंगडम्स में ही ए, ए, क्लासीफाई किया जो कि विटेकर ने, विटाकर ने किया था। फाइव किंगडम्स अब वो कौन कौन से थे? द जनरल करेक्टरिस्टिक्स जो फाइव किंगडम्स की हैं वो जो ये हैं। सबसे पहले जो किंगडम आता है वो है मोनेरा। इसमें सारे प्रोकैरियोट्स जो कि जिनके पास प्रोकैरियोटिक सेल्स नहीं थे, जिनके पास जो है वो ट्रू, अ, डिफरेंट, अ, कैटेगरीज हैं, डिफरेंट करेक्टर्स हैं प्रोकैरियोट्स के, कि उनके पास जो है वो मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलिज नहीं होती, उनके पास ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता, वो जो है उनके पास जो है वो प्रोकैरियोटिक सेल्स नहीं होते, अ, ठीक है, उनके पास यूकैरियोटिक सेल्स नहीं होते। तो ये सारे किंगडम जो प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स थे उनको उन्होंने रखा किंगडम मोनेरा में। They are made up of eukaryotic cells जो कि, अ, सॉरी प्रोकैरियोटिक सेल्स जो कि प्रोकैरियोटिक सेल्स से बने हुए थे। Monerans are unicellular, although some type form chain, cluster and colonials of cells. वो होते यूनिसेलुलर ही हैं जब, लेकिन वो चेन्स क्लस्टर बनाते हैं, स्टिल वो होते हैं यूनिसेलुलर ही हैं, वो डिफरेंट सेल्स ही आपस में जुड़ के एक क्लस्टर सा बना लेते हैं, कॉलोनीज बना लेते हैं, बट वो मल्टी सेलुलर, अ, ऑर्गेनाइजेशन नहीं होती, वो स्टिल यूनिसेलुलर ऑर्गेनाइजेशन ही होती है। उसके बाद है prokaryotic cells are radically different from eukaryotic cells. वो जो है वो एक दूसरे से डिफरेंट है यूकैरियोटिक सेल्स के साथ। Most of heterotrophic but some perform photosynthesis because they have chlorophyll in their cytoplasm. Monera kingdom में जो हमने प्रोकैरियोट्स प्लेस किए हैं वो कुछ जो है वो हेटरोट्रॉफिक हैं, अपनी खुराक जो है वो ऑटोट्रॉफ से लेते हैं, लेकिन कुछ जो है वो फोटोसिंथेसिस भी करते हैं बिकॉज उनके पास जो है वो क्लोरोफिल है। Within this kingdom there are two different kind of organisms. इनमें बैक्टीरियाज भी हैं और साइनोबैक्टीरियाज भी हैं। बैक्टीरिया जो हैं वो हेटरोट्रॉफिक है, मीन्स कि वो अपनी खुराक ऑटोट्रॉफ से लेते हैं, अपनी खुराक खुद नहीं बनाते। एंड साइनोबैक्टीरिया जो हैं वो उनके पास क्लोरोफिल होता है because they are green in colour, they have chlorophyll, तो वो फोटोसिंथेसिस करते हैं और वो अपनी खुराक खुद बनाते हैं। मतलब कि किंगडम मोनेरा में टू टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिजम्स हैं, that is bacteria and cyanobacteria. तो कुछ हेटरोट्रॉफिक हैं और कुछ जो हैं वो ऑटोट्रॉफिक है, लेकिन यूनिसेलुलर होते हैं, प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स हैं। इन सबको उन्होंने प्लेस किया किंगडम मोनेरा में। नेक्स्ट हमारे पास आता है किंगडम प्रोटिस्टा। इसमें उन्होंने रखे ऑल यूकैरियोट, यूनिसेलुलर भी और मल्टी सेलुलर भी। It include the eukaryotic unicellular and simple multicellular organisms. There are three main types of protista. Protista के उन्होंने प्रोटिस्टा में प्लेस किए, लेकिन प्रोटिस्टा में भी आगे उन्होंने थ्री मेन टाइप्स बना दी। एल्जी आर यूनिसेलुलर, कॉलोनियल और मल्टी सेलुलर। जो एल्जीज हैं वो यूनिसेलुलर्स भी होती हैं, कॉलोनियल्स भी होती हैं, मल्टी सिंपल, सिंपल जो है वो मल्टी सेलुलर्स भी होती हैं। They resembles the plant cell wall with cell walls and chlorophyll and chloroplast. उनकी जो रिजेंबल्स है वो प्लांट लाइक है और उनके पास जो है वो क्लोरोफिल भी होता है क्लोरोप्लास्ट में। Simple multicellular means they do not have the multicellular sex organs and do not perform the embryos during their life cycle. Multicellulars तो हैं वो, लेकिन सिंपल हैं, मतलब सिंपल इस सेंस में है कि उनके पास मल्टी सेलुलर सेक्स ऑर्गन्स नहीं है, मतलब कि वो रिप्रोडक्शन जो है वो सेक्स ऑर्गन्स के ज़रिए नहीं करते, और जो लाइफ साइकिल्स हैं वो एम्ब्रियोज भी नहीं बनता, उनके जो लाइफ साइकिल्स हैं उनमें डेवलपमेंट की जो स्टेजेस हैं उनमें एम्ब्रियो भी नहीं बनता। उसके बाद आता है protozoans. Protozoans resemble animals who lack the, uh, who, uh, cells lack chlorophyll and cell wall. जो प्रोटोजोन्स हैं वो प्लांट लाइक नहीं है, वो एनिमल लाइक हैं। इस तरह से वो एनिमल लाइक है कि उनकी सेल वॉल्स जो हैं उनमें, अ, उन, उनके पास सेल वॉल्स भी नहीं है और उनके सेल्स में क्लोरोफिल भी नहीं है। और सम प्रोटिस्ट आर फंजाई लाइक, और कुछ प्रोटिस्ट जो हैं वो फंजाई लाइक भी हैं। जो प्रोटिस्टा है उसमें उन्होंने, अ, जो है वो यू-, यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर भी रखे, सिंपल मल्टी सेलुलर भी रखे, लेकिन आगे उन्होंने थ्री मल्टी टाइप्स में उसको, अ, डिवाइड कर दिया, जो कि एल्जी है, उसके अलावा जो है प्रोटोजोन्स हैं और फंजाई है। उसके बाद आता है जी kingdom fungi. Kingdom fungi, it include the eukaryotic multicellular heterotroph which are absorptive in their nutritional mode. इसमें उन्होंने वो वाले ऑर्गेनिजम्स रखे जो कि यूकैरियोटिक भी हैं, मल्टी सेलुलर भी हैं और हेटरोट्रॉफ्स भी हैं। और हेटरोट्रॉफ्स भी वो वाले हैं जो एब्जॉर्प्टिव मोड ऑफ न्यूट्रिशन रखते हैं, जो कि अपनी न्यूट्रिशन जो है वो अपनी फूड को एब्जॉर्ब करके लेते हैं, सच एज मशरूम्स।
मोस्ट फंजाई जो हैं वो डीकम्पोजर्स हैं, they live on organic material, जो कि एक ऑर्गेनिक मटेरियल्स पे रहते हैं। सिक्रिएट द डाइजेस्टिव एंजाइम्स, वही बात जो मैंने आपको पहले बताई कि वो अपने कुछ इस तरह के डाइजेस्टिव एंजाइम्स को सिक्रिएट करते हैं। सिक्रिएट वो डाइजेस्टिव एंजाइम्स जो हैं वो उनकी जो फूड है उसको आउटसाइड द बॉडी डाइजेस्ट कर देते हैं और फिर वो उन स्मॉल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स को एब्जॉर्ब कर देते हैं by the form by the जो मॉलिक्यूल्स बनाए होते हैं, डाइजेशन हो जाती है जिनकी एंजाइम्स के ज़रिए एक्स्ट्रा सेलुलरली, मतलब कि उनकी बॉडी से बाहर। उसके बाद आता है जी हमारे पास kingdom Plantae. It includes eukaryotic multicellular autotrophs. इसमें वो वाले ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि यूकैरियोटिक्स भी हैं और मल्टी सेलुलर्स भी हैं और ऑटोट्रॉफ्स हैं, मींस कि वो अपनी खुराक जो है वो खुद बनाते हैं। ऑटोट्रॉफिक इन न्यूट्रिशनल मूड हैं, वो अपनी खुराक जो है वो खुद बनाते हैं। उसके बाद है making their own food by photosynthesis. Photosynthesis से जो है वो अपनी खुराक बनाते हैं। They have multi multiple cells sex organs, उनके पास जो है वो मल्टी सेलुलर सेक्स ऑर्गन्स हैं और एम्ब्रियो भी बनाते हैं वो अपनी जो है वो न्यू डेवलपमेंट में लाइफ साइकिल्स के दौरान मोसिस आती हैं, इसमें फर्न जाते हैं, फ्लावरिंग प्लांट जो है वो इस किंगडम में उन्होंने इंक्लूड किया। उसके बाद आता है जी हमारे पास kingdom Animalia. It include eukaryotic multicellular consumers. अब इनमें यूकैरियोटिक भी हैं, मल्टी सेलुलर्स भी हैं, बट कंज्यूमर्स हैं, मतलब वो उन्होंने वो फूड एब्जॉर्ब सॉरी कंज्यूम करनी है, वो फूड यूटिलाइज करनी है जो कि ऑटोट्रॉफ्स में ने बनाई है, ठीक है। Animals live mostly by ingesting food, जो एनिमल्स हैं वो फूड को इंजेस्ट करते हैं और डाइजेस्ट करते हैं विद इन द स्पेशलाइज्ड कैविटीज़। जो फंजाई थी वो भी फूड को डाइजेस्ट करते हैं, सॉरी इंजेस्ट नहीं करती, वो एब्जॉर्ब करती है, लेकिन वो फूड की डाइजेशन जो है वो अपनी बॉडी से बाहर कर देती है बाय एंजाइमिक एक्टिविटीज़। कुछ इस तरह के डाइजेस्टिव एंजाइम्स जो है वो बॉडी से आउटसाइड रिलीज करती है, जिससे उनकी जो फूड है वो डाइजेस्ट हो जाती है एंड देन वो उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं। लेकिन जो एनिमल्स हैं वो पहले अपनी फूड को इंजेस्ट करते हैं और फिर उसको डाइजेस्ट करते हैं विद इन द स्पेशलाइज्ड कैविटीज़। उनकी बॉडीज़ में कुछ इस तरह की स्पेशलाइज्ड कैविटीज़ हैं, खाने हैं जो कि फूड को डाइजेस्ट करते हैं। They lack cell walls and show the movements. उनकी जो सेल वॉल हैं वो नहीं होते, एनिमल्स में जस्ट सेल मेम्ब्रेन होती है और वो जो है वो मूवमेंट भी शो करते हैं। ये सारे उन्होंने रखे किंगडम एनिमीलिया में। सबसे पहले किंगडम मोनेरा, मोनेरा में उन्होंने सिंपल यूनिसेलुलर्स रखे, फिर प्रोटिस्टा आया, प्रोटिस्टा के बाद प्लांटी, फंजाई एंड एनिमीलिया। ये पांच किंगडम थे जिन्हों जो कि उन्होंने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में उन्होंने यूटिलाइज़ किया और उनकी बेसिस पे उन्होंने ऑर्गेनिजम्स को डिवाइड किया, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आता है जी यहाँ पे एक डिस्टिंक्टिव करेक्टर है फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन का। अब सबसे पहले है किंगडम मोनेरा। इनमें सेल टाइप कैसी होती है? सेल उनके प्रोकैरियोटिक्स होते हैं, मतलब कि उनके पास ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता। अगर ट्रू न्यूक्लियस नहीं है तो अगला पॉइंट उन्होंने बताया हुआ है न्यूक्लियर इन्वेलप। अगर न्यूक्लियस ही नहीं है तो उनके पास न्यूक्लियर इन्वेलप भी नहीं होगा। उसके बाद है सेल वॉल। सेल वॉल जो है वो उनकी नॉन सेलुलोज होती है, मतलब जो प्लांट लाइक नहीं होती, सेलुलोज नहीं होता उनके अंदर, पॉलीसेकेराइड है प्लस अमाइनो एसिड्स की बनी होती है।
ऑटोट्रॉफ और हेटेरोट्रॉफ, या तो वो ऑटोट्रॉफिक भी होते हैं और हेटेरोट्रॉफ भी होते हैं, और मल्टी सेलुलरिटी उनमें नहीं होती, वो क्या प्रोकैरियोट्स हैं, तो प्रोकैरियोट्स में मल्टी सेलुलराइजेशन नहीं होती। उसके बाद आते हैं जी प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा जो है वो यूकैरियोटिक हैं, उनमें न्यूक्लियर इन्वेलप पाई जाती है। सारे ऑर्गेनिजम्स जिनमें यू जो कि यूकैरियोटिक है, इट मीन्स उनमें न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस है तो न्यूक्लियर इन्वेलप भी होगी। उसके बाद है सेल वॉल, तो कुछ में होती है कुछ में नहीं होती। कुछ जो है वो फोटोसिंथेटिक हैं, कुछ जो है वो हॉट हेटेरोट्रॉफ्स हैं, और कुछ जो है वो कॉम्बिनेशन है। फॉर एग्जांपल जैसे यूग्लीना, यूग्लीना जो है वो डे टाइम में फोटोसिंथेसिस करती है, राइट रात टाइम में जो है वो हेटेरोट्रॉफ हो जाती है, तो वो जो है वो कॉम्बिनेशन है। उसके बाद है जो मल्टी सेलुलर है वो भी इसमें एब्सेंट होती है। उसके बाद है फंजाई, फंजाई यूकैरियोटिक है, न्यूक्लियर इन्वेलप उनमें होता है, सेल वॉल उनकी काइटन की बनी हुई होती है। जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है वो उनका एब्जॉर्प्टिव हेटेरोट्रॉफ है, अपनी खुराक को एब्जॉर्ब करते हैं। और जो मल्टी सेलुलरी है वो प्रेजेंट होती है मोस्ट ऑफ द फंजाइज में। उसके बाद है प्लांटी, प्लांट्स जो हैं वो उनमें यू वो यूकैरियोटिक हैं, न्यूक्लियर इन्वेलप होती है, सेलुलोज होता है उनके सेल वॉल में या पॉलीसेकेराइड्स होते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं वो, और उनमें multi cellular present in all form, वो सारे के सारे जो हैं वो मल्टी सेलुलर होते हैं। उसके बाद आता है जी एनिमीलिया। एनिमीलिया जो है वो यूकैरियोटिक हैं, उनमें सेल वॉल होती है, न्यूक्लियर इन्वेलप भी होता है, सॉरी उनमें जो है वो न्यूक्लियर इन्वेलप होता है, सेल वॉल नहीं होती है। एनिमल सेल्स में जस्ट सेल मेम्ब्रेन होती है। उसके बाद है जी इंजेस्टिव हेटेरोट्रॉफ है, इंजेस्ट करते हैं खुराक को एंड देन वो हेटेरोट्रॉफ है, अपनी खुराक ऑटोट्रॉफ से लेते हैं। उसके बाद है इनमें मल्टी सेलुलरी जो है वो प्रेजेंट होती है ऑल फॉर्म्स में। अच्छा जी, आगे हमारे पास एक जो लाइफ फॉर्म आती है, एक ऑर्गेनिजम्स की टाइप आती है, दैट इज़ वायरस। ठीक है, वायरस जो है वो बॉर्डर लाइन है लिविंग एंड नॉन लिविंग। जो वायरसेस है ना वो स्टिल अभी इसी बॉर्डर लाइन पे पड़े हुए हैं कि वो उनका हमें तक अभी ये नहीं पता चला कि वो लिविंग है कि नॉन लिविंग है। उनमें लिविंग वाली कैरेक्टरिस्टिक भी होती हैं और नॉन लिविंग वाली भी होती हैं। Due to their crystallization nature, मतलब कि अगर हम वायरस के क्रिस्टल्स बनाना चाहें ना तो वो भी बन जाते हैं। तो ये वाला जो करेक्टर है वो ये सजेस्ट करता है कि ये जो है वो नॉन लिविंग है, मतलब कि जो वायरसेस हैं इस करेक्टर की बेस पे अगर हम देखें तो हम कह सकते हैं कि वायरस जो है वो नॉन लिविंग है। They are acellular, they do not have cellular organization yet show some character of the living organisms. मतलब वो ए सेलुलर हैं, उनके पास सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन नहीं होती, लेकिन उनके पास डीएनए होता है। वायरस के पास आरएनए भी होता है और डीएनए भी होता है, जो कि एक लिविंग ऑर्गेनिजम्स की निशानी है। Normally encased in protein coat, जो कि प्रोटीन कोट के जो है वो अंदर रहता होता है उनका आरएनए और DNA. They reproduce only living cells, वो लिविंग सेल्स पे रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। और where they cause a number of disease, जहाँ पर वो बहुत सारी बीमारियाँ भी काज करते हैं।
मतलब कि इनकी कुछ करेक्टरिस्टिक्स जो हैं वो लिविंग टाइप हैं, कुछ नॉन लिविंग टाइप हैं। तो अभी तक बायोलॉजिस्ट इस बात को समझ नहीं सके कि आया वायरसेस जो हैं वो लिविंग है या नॉन लिविंग हैं। उसके बाद हमारे पास आता है जी they are not considered as organisms and thus they are not included in the five kingdom classification. इनको जो है वो अभी तक ऑर्गेनिजम्स के तौर पे कंसीडर ही नहीं किया गया, यही वजह है कि इनको फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में भी इंक्लूड नहीं किया गया। उसके बाद है प्रियॉन्स एंड विरॉइड्स जो है वो भी ए सेलुलर हैं but they are not include in the five kingdoms. ये भी एक वायरसेस की टाइप है जिनको भी अभी तक फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में क्लासीफाई नहीं किया गया। उसके बाद हमारे पास आता है जी बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर। अब बारी आती है इन स्पीशीज़ को नेम देने की। इन स्पीशीज़ को हमने क्लासीफाई तो कर लिया है, अब इन स्पीशीज़ का हमने नेमिंग सिस्टम अडॉप्ट करना है कि नेम इनको किस तरह से दिए जाते हैं, ठीक है। Binomial nomenclature is a method of giving scientific name to the living organisms. Binomial nomenclature एक मेथड है जिसमें हम लिविंग ऑर्गेनिजम्स को साइंटिफिक नेम्स देते हैं। As the word binomial, binomial suggested that the scientific name of species consist of two names. मतलब साइंटिफिक एक किसी ऑर्गेनिजम्स का ऐसा साइंटिफिक नाम जो कि टू नेम्स पे मुश्तमिल हो। द फर्स्ट नेम इज़ जेनस, उसका जो पहला नेम है वो उसका जेनस होगा, जीनस होगा, और जो उसका सेकंड नेम है वो उसका स्पीशी होगा। Swedish biologist Carolus Linnaeus introduce the first introduce and adopt the system of binomial nomenclature. जो कार्लस लीनियस था इसने सबसे पहले जो है वो क्लासिफिकेशन का सिस्टम, सॉरी नॉमेनक्लेचर का जो सिस्टम है वो अडॉप्ट किया, इंट्रोड्यूस करवाया। हिज सिस्टम सेपरेट रैपिडली, उसका सिस्टम जो था वो बहुत तेज़ी से फैला एंड बिकम पॉपुलर और बहुत ज़्यादा मशहूर हो गया। Many of his names are use in today. उसके सिस्टम के बहुत से नाम जो कि उसने ऑर्गेनिजम्स को साइंटिफिकली जो है वो अलॉट किए थे वो आज भी यूज़ किए जाते हैं। उसने कुछ रूल्स बनाए थे, यूनिवर्सली रूल्स अडॉप्ट किए गए किसी भी ऑर्गेनिजम्स को नाम देने के लिए। Some of rules which are universally adopt while suggesting and documenting the scientific names, उनको साइंटिफिक नेम्स दिया गया, उनके कुछ रूल्स थे। Scientific names are usually printed in italics. सबसे पहला रूल के जो साइंटिफिक नेम्स हैं ऑर्गेनिजम्स के उनको अटैलिक्स में जो है वो टाइप किया जाएगा, सच एज होमो सेपियंस। अगर हम उनको हम डॉक्यूमेंटेशंस में टाइप करेंगे तो उनको हम अटैलिक्स में टाइप करेंगे, मींस के अटैलिक जो थोड़ी सी टेढ़ी नहीं होती लिखाई, अटैलिक राइटिंग, उसमें टाइप करेंगे। लेकिन जब उसको हम हैंड रिटन हम खुद लिखेंगे तो हम उसके जो साइंटिफिक नेम है उसको हम अंडरलाइन करेंगे। ये था उसका पहला रूल। द फर्स्ट नेम जो है वो जेनरिक नेम जो है वो हमेशा कैपिटल लेटर से लिखा जाएगा, while species name is never capitalise. और जो स्पीशी नेम है उसको हम जो है वो कैपिटलाइज नहीं करेंगे even when derive from proper no proper name, जब उसको हम प्रॉपर नेम देंगे, ठीक है। जब हम किसी भी स्पीशीज का प्रॉपर नेम लिखेंगे, फॉर एग्जांपल जैसे हमने ऊपर देखा था होमो सेपन्स, ठीक है, होमो इज़ अ जीनस, उसका फर्स्ट लेटर जो है वो कैपिटलाइज है, and sapiens is a species, तो उसका जो फर्स्ट लेटर है उसको हम कैपिटलाइज नहीं करेंगे। That is the second rule. And the third one is the scientific name is generally written in full when it used, when it is first use. मतलब अगर हम कोई डॉक्यूमेंटेशन लिख रहे हैं उसमें हमने साइंटिफिक नेम यूज़ करना है, तो जब उसको हमने पहली दफ़ा अपने डॉक्यूमेंट में लिखना है ना, तो हमने उसका होम जेनस नेम भी लिखना है और स्पीशी नेम भी लिखना है, उसको फुली राइट करना है। But when the several species from the same genus are being listed, जब बहुत सारी स्पीशीज़ हैं लेकिन उनका जीनस सेम ही है, तो फिर जब हम उसका जो है वो इनिशियल वर्ड ही लिखेंगे और लेकिन जीनस का इनिशियल वर्ड लिखेंगे और उसकी जो स्पीशी है वो हम पूरी लिखेंगे। For example Escherichia coli becomes E coli, मतलब कि जब हमने साइंटिफिक नेम्स जिनका जीनस जो है वो सेम है उनको हम उसका सिर्फ इनिशियल वर्ड लिखेंगे और उसकी स्पीशीज़ को चेंज करते जाएंगे। उसके बाद प्रियॉन्स जो हैं, जिसका हमने पीछे वायरस वाले टॉपिक्स में थोड़ा सा पढ़ा था, प्रियॉन्स जो हैं वो प्रोटीन से बने हुए होते हैं और विरॉइड्स, विरॉइड्स जो हैं वो compose of circular RNA only, मतलब जो प्रियॉन्स हैं उनके पास सिर्फ प्रोटीन होता है जो कि डिजीज़ काज करती है, और विरॉइड्स के पास जो है वो आरएनए होता है। Both these particles are infectious, जो दोनों पार्टिकल्स हैं इन्फेक्शियस हैं और वो जो हैं वो डिजीज़ काज करते हैं। उसके बाद है जी सिग्निफिकेंस। सिग्निफिकेंस हमारी जो है ये बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर की है। Research common name cause many problems. Biological research में थी जो कॉमन नेम्स थी वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रही थी। Different regions have different names for the same organism, मतलब डिफरेंट जो रीजन्स थे वर्ल्ड के उनमें सिर्फ एक ऑर्गेनिजम्स के ना डिफरेंट नाम थे। For example common name of onion in Urdu is प्याज। जो अनियन है उसका उर्दू में कॉमन नेम है वो प्याज है, but in different regions of Pakistan, Pakistan के डिफरेंट रीजन में इसको हम गंडा भी कहते हैं, इसको हम बसल भी कहते हैं, इसको हम वसल भी कहते हैं, मतलब एक ही चीज़ के चार चार नाम। In other countries it has other sets of name, दूसरी कंट्रीज़ में इसके और नाम थे। जब हम साइंटिफिकली इस चीज़ को रिसर्च कर रहे थे तो इस चीज़ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही थी, एक ही चीज़ के बहुत ज़्यादा नाम। इसीलिए in science it is known with a single name, लेकिन साइंस में सिर्फ इसको एक एक ही नाम से जाना जाता है जो कि है Allium cepa. In some cases different organisms are called by the same common name. For example जो ए, ए, ऐसा होता है कि एक ही नाम, ए, ये भी चीज़ प्रॉब्लम क्रिएट करती है कि एक डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स हैं लेकिन उन, उनका नाम जो है वो एक ही है। अब हमें समझ नहीं आ रही होती कि साइंटिफिक रिसर्च में ये बात समझ क्लियर आउट नहीं होती कि वो किस स्पीशी के बारे में बात की जा रही है। For example the name black bird, black bird जो है वो यूज़ जो है वो क्रो के लिए भी किया जाता है, एज फॉर एज रावण के लिए भी किया जाता है। तो हमें नहीं पता चलता था साइंटिफिक मेथड में कि जी ये किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है, इसलिए साइंटिफिकली एक चीज़ का सिर्फ एक ही नाम कंसीडर किया गया और वर्ल्ड वाइड यूज़ किया गया। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारे पास जो है वो प्याज की बात की गई है, जिसको उर्दू में प्याज कहते हैं, पाकिस्तान के डिफरेंट रीजन्स में इसको गंडा भी कहते हैं, बसल भी कहते हैं, वसल भी कहते हैं।
तो लेकिन साइंटिफिकली इसका सिर्फ एक नाम सजेस्ट किया गया, दैट इज़ एलियम सीपा। तो जो ये प्रॉब्लम हमारे पास आ रही थी साइंटिफिक रिसर्च में, इसको सॉल्व आउट किया गया बाय बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर। उसके बाद है some common names have no scientific basis. जो कॉमन नेम्स थी उनकी कोई साइंटिफिक बेस नहीं थी, मतलब उनको जस्ट एक नेम दिया गया, उनकी कोई ख़ास वजह नहीं थी। For example a fish is a vertebrate animal with fins and gills. जो फ़िश है वो एक वर्टिब्री है जिसके पास फिन्स भी हैं एंड गिल्स भी हैं। बट सेवरल कॉमन नेम्स, कुछ ऐसे कॉमन नेम्स जैसे silver fish, cray fish, jelly fish, star fish do not fit the biologist definition of the fish. लेकिन ये सारी फ़िश हैं, इनको हम फ़िश ही कहते हैं, लेकिन जो बायोलॉजिस्ट ने एक फ़िश की डेफिनेशन दी है ना, उस पर ये फिट नहीं होती, तो वो उनको फ़िश नहीं कंसिडर करते। To avoid all this confusion organisms have been scientific name by the in the by using binomial nomenclature. इन तमाम झंझटों से बचने के लिए साइंटिस्ट ने जो था वो एक सिस्टम मुतारिफ़ करवाया जिसको हम कहते हैं binomial nomenclature. The value of this system is due to the widespread use and the stability of its name. इसकी जो इसका इस सिस्टम की जो वैल्यू है वो इस चीज़ से पता चला की जा सकती है कि वर्ल्ड वाइड यूज़ होता है और जो है इसके नेम जो हैं वो रिसर्च में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। In binomial nomenclature very species can be ambiguously identified with just two words. मतलब बहुत सारी स्पीशीज़ ऐसी हैं जिनको सिर्फ दो वर्ड्स के ज़रिए हम डिस्क्राइब कर सकते हैं। Same name can be use all over the world in all languages, avoid the difficulties of the translation. मतलब उसी चीज़ के लिए दुनिया में बहुत सारे नाम होना, उस चीज़ के लिए बहुत सारी ज़ुबानों में डिफरेंट नाम होना, बहुत सारी हमारी जो डिफ़िकल्टीज़ हैं उसको ख़त्म कर देती हैं। उसके बाद आता है some time organisms are named in honour of the research work. Some time ऐसा होता है कि जो ऑर्गेनिज्म का नाम है वो उस साइंटिस्ट के नाम की बेस पे रख दिया जाता है जिसने उसको डिस्क्राइब किया होता है या उसको क्लासीफाई किया होता है। For example the orchid tree जो माउंटेन ई बोनी है उसको जो है वो उन्होंने नाम दे दिया Bauhinia variegata after the Swiss botanist Bauhin. मतलब स्विस का एक बॉटनिस्ट था जिसने इस प्लांट के बारे में, इस ट्री के बारे में जो है वो डिस्क्रिप्शन दी, तो उसके नाम पे जो है उसका नाम रख दिया गया। Bauhinia variegata is an ornamental tree found in South East Asia. एक ऑर्नामेंटल ट्री है जो कि साउथ एशिया में पाया जाता है। फॉर एग्जांपल जो है अब आगे कॉमन नेम जो है यहाँ पे एग्जांपल्स दी हुई हैं हमारे पास वो नॉमेनक्लेचर की कि अनियन का जो कॉमन नेम अनियन है लेकिन उसको जो है वो साइंटिफिकली एलियम सीपा कहा जाता है। कॉमन जो सी फिश है जिसको हम सिंपली स्टार फिश भी किया कहा जाता है, इसका साइंटिफिक नेम जो है वो एस्ट्रियस रूबिन्स है। हाउस क्रो जो है कॉमन जो नेम है उसका हाउस क्रो है, इसको साइंटिफिकली हम कॉर्वस सप्लेंडेंस भी कहते हैं। ठीक है, अब आगे हमारे पास आता है जी conservation of biodiversity. During the last century loss of biodiversity has been increasingly observed. मतलब लास्ट सेंचुरी से जो हमारी biodiversity है उन वो बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है, उनमें बहुत सी चीज़ें जो है वो थ्रेटनिंग में चली गई हैं। बहुत सी जो ऐसी स्पीशीज़ हैं जो कि इन थ्रेटन है, बहुत सी एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं, बहुत सी इंडेंजर्ड हैं।
In the modern era due to the human actions, आजकल के जो दौर में ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से species and species and ecosystems are threatened due to destruction of extent rarely seen in the earth earth history. मतलब ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से स्पीशीज़ और इकोसिस्टम जो हैं वो तबाह हो रहे हैं। A species that no longer live in an ecosystem is called extinct in that ecosystem. मतलब वो स्पीशीज जो इकोसिस्टम से बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है उनको हम कहते हैं extinct organisms. For example you can say the dinosaurs. Dinosaurs जो हैं वो अब अर्थ जो रूए ज़मीन से जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, इनको हम कैटेगराइज करते हैं extinct species. When species of ecosystem become extinct the stability of ecosystem is harm. मतलब कोई भी अगर अल्लाह ताला ने ना हमारी ज़मीन में एक ऐसा बैलेंस बनाया है कि कोई एक स्पीशी भी जो है वो बेवजूद, जो उसका जो वजूद है वो बेफजूल नहीं है। फॉर एग्जांपल कोई एक स्पीशी भी अगर हम अगर एक ट्रॉप एक मैदानी इलाका है, ग्रासी एरिया, अगर वहाँ से हमने जो भेड़ बकरियों की जो स्पीशी है उसको ख़त्म कर दें तो जो इसका जो ग्रासी एरिया है वो इतना, वो जो ग्रासेस है ना वो सवाना ट्रीज़ में चेंज हो जाएंगे। मीन्स कि अल्लाह ताला ने एक ऐसा बैलेंस बनाया है कि अगर हम इस इकोसिस्टम की किसी एक स्पीशी को भी वहाँ से ख़त्म कर देते हैं ना तो वो उस इकोसिस्टम के जो एक बैलेंस है उसको डिस्टर्ब करके रख देता है और वो इकोसिस्टम तबाही की तरफ जाना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। उसके बाद था biologist warned that global ecosystem would collapse if the biodiversity continues to be reduced at the same rate. और जो बायोलॉजिस्ट हैं वो ये कहते हैं कि अगर हमने biodiversity जो इस जिस रेट पे अब ख़त्म हो रही है, जिस स्पीशीज़ जो हैं वो एक्सटिंक्ट हो रही हैं, अगर इसी रेट पे जाती रही तो हमारा जो इकोसिस्टम है वो एक दिन जो है वो कोलैप्स हो जाएगा, मीन्स के तबाह हो जाएगा। अब आगे है many plant and animal species have gone extinct in Pakistan. बहुत सी ऐसी स्पीशीज़ हैं, प्लांट्स की हैं, एनिमल्स की हैं, जो कि पाकिस्तान में एक्सटिंक्ट हो रही हैं। इंडेंजर्ड स्पीशीज़ वो वाली स्पीशीज़ जो कि अभी एक्सटिंक्ट नहीं हुई लेकिन ऑलमोस्ट एक्सटिंक्ट होने वाली हैं, वो थ्रेटन हैं, डेंजर में हैं, उनको हम कहते हैं इंडेंजर्ड स्पीशीज़। और वो लाइन है, उसमें टाइगर है, एशिया जो एशियाटिक चीता है, इंडियन वन ऑनर्ड राइनोसोर्स हैं, स्वैम्प डियर्स है, इंडियन वाइल्ड एस है, हंगोल है, ब्लैक बक है। मतलब ये सारी सारी स्पीशीज़ वो हैं जो कि ऑलमोस्ट या तो एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं या वो इंडेंजर्ड हैं। ओके, अब ह्यूमन एक्टिविटीज़ का biodiversity पे क्या इम्पैक्ट है ये हम देखेंगे। अब ह्यूमन एक्टिविटीज़ कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ जो कि इकोसिस्टम में डिफरेंट स्पीशीज़ के हैबिटेट को तबाह कर देते हैं, उनके लिए फूड रिसोर्सेज ख़त्म कर देते हैं, तो वो स्पीशीज़ जो हैं वो इंडेंजर्ड हो जाती हैं, एक्सटिंक्ट हो जाती हैं। ह्यूमन एक्टिविटीज़ का इन सब चीज़ों पे क्या इम्पैक्ट है इसको हम डिस्कस करेंगे। By ten hundred years ago There were about five million people on earth. मतलब आज से दस हज़ार साल पहले ज़मीन पे सिर्फ पाँच मिलियन लोग थे। With the advancement in agriculture and industry human जैसे जैसे एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री में एडवांसमेंट आती, आती गई, ह्यूमन पॉपुलेशन जो है वो बहुत तेज़ी से बढ़ती गई। Round about today six hundred million people live on the earth. कहाँ दस हज़ार साल पहले जो थे सिर्फ पाँच मिलियन लोग थे ज़मीन पे, अब 600 मिलियन लोग जो हैं वो ज़मीन पर रहते हैं। ज़ाहिर सी बात है जितनी पॉपुलेशन ज़्यादा होगी उतनी उनको फूड ज़्यादा चाहिए, उतनी उनको रहने के लिए स्पेस ज़्यादा चाहिए, उतनी उनकी इंडस्ट्रियल एग्रीकल्चर का जो है वो कंज्यूममेंट ज़्यादा हो जाएगी। जितने लोग ज़्यादा होते जाएंगे उतनी जो है वो बायोलॉजिकल जो रिसोर्सेज हैं उनको जो है वो ख़तरात लाहक होते रहेंगे। To improve the living conditions for the six hundred million humans we are imposing the serious threat to the survival of biodiversity. मतलब कि अब इन सारे लोगों जो 600 मिलियन इंसान ज़मीन पर रहते हैं, इनकी लिविंग कंडीशंस को अच्छा करने के लिए, इनको रहने के लिए जगह देने के लिए, इनको खुराक प्रोवाइड करने के लिए हम जो biodiversity को हैं वो बहुत बुरे तरीके से तबाह कर रहे हैं। इसमें क्या आता है, हैबिटेट लॉस, मतलब बहुत जंगलात को जब हम काट देंगे, जंगलात एक ऐसी जगह है जो कि बहुत सारी एनिमल स्पीशीज़ की, बहुत सारी प्लांट स्पीशीज़ का एक हैबिटेट है, उनकी रहने की जगह है। लेकिन जब हम जंगलात को साफ़ करके इंसानों के रहने के काबिल बनाते हैं तो इंसान वो जगह इंसान के रहने के काबिल तो बन जाती है, लेकिन वो डाइवर्सिटी में बहुत बड़ा लॉस दे के जाती है। बहुत से ऑर्गेनिजम्स ऐसे हैं जिनके घर तबाह हो जाते हैं। है किसी भी स्पीशी को अगर आपने ख़त्म करना हो ना, तो सबसे पहले अगर आप उसका हैबिटेट ख़त्म कर देना, वो स्पीशी खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगी। फॉर अगर उसको अपने पास उसकी सर्वाइवल के लिए जगह ही नहीं बचेगी तो वो स्पीशी खुद ब खुद ख़त्म होना स्टार्ट हो जाएगी। तो सबसे बड़ा जो हमारे पास इस त, इस वक्त biodiversity को थ्रेट है वो है हैबिटेट लॉस। उसके बाद है डिफॉरेस्टेशन है, ओवर हंटिंग है, किसी चीज़ का बेजा दरेग इस्तेमाल है, इंट्रोडक्शन और द रिमूवल ऑफ स्पीशीज़ है, हम नई नई स्पीशीज़ को इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं और पुरानी स्पीशीज़ को रिमूव कर रहे हैं। न्यू स्पीशीज़ फॉर एग्जांपल एक ऐसी स्पीशी है जो कि हम ला के अपने इन्वायरमेंट में इंट्रोड्यूस करवा देते हैं, वो स्पीशी वहाँ पे बहुत ज़्यादा वेल ग्रो कर जाती है और उसके हमें बहुत से बेनिफिट्स भी हैं, लेकिन वो स्पीशी कहीं ना कहीं किसी दूसरी स्पीशीज़ को लाजमी डैमेज कर रही होती है और वो स्पीशी जो है वो ख़त्म होना स्टार्ट हो जाती है। तो इसी तरह इन किसी नई स्पीशीज़ को इंट्रोड्यूस करना भी जो है या नई पुरानी स्पीशीज़ को रिमूव करना, ये भी हमारी biodiversity में बहुत बड़ा लॉस है। पोल्यूशन हमारी biodiversity में बहुत बड़ा थ्रेट है। क्लाइमेट चेंज जो है वो बहुत ज़्यादा बहुत बड़ी वजह है किसी भी स्पीशी के एक्सटिंक्ट होने के लिए। In ecosystem species called extinct, ecosystem में हम उस स्पीशीज़ को एक्सटिंक्ट कहते हैं that are there is no doubt that that the last individual of that species had died. मतलब जिसमें कोई शक शुबा हो ही ना कि उसका जो लास्ट वाला ऑर्गेनिज्म है वो भी मर गया हुआ है, मतलब उसका रूए ज़मीन पे एक भी ऑर्गेनिजम्स नहीं पाया जाता, उसको हम कहते हैं extinct species. And the species called endangered which is at the risk of extinction, और उस स्पीशी को हम इंडेंजर्ड कहते हैं जो कि ऑलमोस्ट ख़त्म होने के ख़तरे पे है और वो फ्यूचर में इन करीब जल्दी ख़त्म हो जाएगी, उन स्पीशीज़ को हम कहते हैं जी extinct species. More than two Two lakh six thousand peoples are added to the world population each day and more than one eighty each minute. हर मिनट में ज़मीन में 180 बंदों का इजाफा हो रहा है और आप अब 180 बंदों के लिए एक मिनट में रहने की जगह प्रोवाइड करना, उनको खाना प्रोवाइड करना, ये सब कुछ हम कहाँ से ले रहे हैं? हम सब कुछ ले रहे हैं biodiversity से, अपनी इन्वायरमेंट से। तो जो, जहाँ इन, हम इन सब उन चीज़ों से ये चीज़ें ले रहे हैं, वहाँ हम इन चीज़ों को तबाह भी कर रहे हैं। Habitat loss is probably the greatest threat the biodiversity on the earth today. वही बात जो मैंने आपसे पहले की कि जो हैबिटेट लॉस है, किसी भी स्पीशीज़ के घर का ख़राब, घर उजड़ जाना, उसका घर वहाँ से ख़त्म कर देना, वो किसी भी स्पीशी को ख़त्म करने में बहुत बड़ा किरदार अदा करता है, बहुत बड़ा थ्रेट है अर्थ पे। ये हमारे पास थे कुछ थ्रेट्स। फर्दर हम डिस्कस करेंगे कि हमारे पास वो थ्रेट्स कौन-कौन से हैं, उनको किस तरह से आ, उन थ्रेट्स के बारे में जानेंगे, उनकी वजह, उन पे उनका इम्पैक्ट और उनको अब biodiversity को हम किस तरीके से कंजर्व कर सकते हैं। That will be discuss in the next video. So stay tuned for the next video. अल्लाह हाफिज़।